सो गुड इवनिंग दोस्तों। दोस्तों आज ट्वेंटी नाइन्थ जुलाई है और ट्वेंटी नाइन्थ जुलाई में क्या क्या Banking न्यूज़ आए तो सब कुछ आपके साथ डिस्कस करना चाहते हैं। लेकिन वीडियो को डिस्कस करने से पहले मैं बताना चाहता हूँ, कल जो हमने वीडियो पब्लिश किए थे वो बैंक फैमिली पेंशनर को इंक्रीमेंटल कम्यूटेशन जो इलेवेंथ बाईपार्टर में इंक्रीमेंटल कम्यूटेशन जो था वो मिल चुका है दोस्तों। क्योंकि इलेवेंथ बाईपार्टर में पहले जो रिटायर्ड पेंशनर था उन लोगों को जो इंक्रीमेंटल कम्यूटेशन था इलेवेंथ बाईपार्टर में वो सब लोगों को मिल चुका था, लेकिन फैमिली पेंशनर का अभी तक बाकी था। लेकिन कल तक बहुत पेंशनर को इंक्रीमेंटल कम्यूटेशन मिल चुका है और इंडियन ओवरसीज बैंक ने इंक्रीमेंटल कम्यूटेशन पे कर दिया है, जो लोग 2017 दिसंबर में नहीं तो नवंबर का लास्ट में 30 और 31 में रिटायर्ड हुआ था। तो कौन-कौन सा फैमिली पेंशनर अभी तक इंक्रीमेंटल कम्यूटेशन नहीं मिला है उन लोगों को, तो प्लीज़ आप लोग कमेंट कीजिए। तो वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों, ले, लेकिन वीडियो को शुरू करते से पहले मैं बताना चाहता हूँ, आप लोग प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए और जो बेल आइकन है दोस्तों उसको एनेबल करके रखिए, क्योंकि इन फ्यूचर अगर हम कोई भी वीडियो अपलोड करते हैं मेरा चैनल में तो तुरंत आपके पास वो वीडियो पहुंच जाएगा। दोस्तों मैं इंस्टाग्राम में भी हूँ, आप मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हो। मेरा चैनल का आईडी है knowledge IQ TV. तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं बताना चाहती हूँ, आप लोग प्लीज़ मेरा वीडियो को स्टिल एंड तक देखिए, स्किप मत कीजिए दोस्तों। तो एक एक करके आज का टॉपिक शुरू करते हैं। दोस्तों टॉपिक को शुरू करने से पहले जो All India Bank Officers Union Confederation है उन्होंने एक पत्र जारी किया है और इस पत्र में सबसे इंपॉर्टेंट सा चीज तो है फैमिली पेंशन और पेंशन अपडेशन, ये तो इंपॉर्टेंट चीज है। लेकिन बहुत सारा व्यूअर मुझे बता रहे थे फाइव डेज ऑफ Banking. दोस्तों फाइव दोस्तों जो फाइव डेज ऑफ Banking है उसके साथ साथ जो फुल पेंशन है इस सर्कुलर में जारी की जारी किया है दोस्तों, जो ऑफिसर्स जो कॉन्फेडरेशन और यूनियन है, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट सा चीज है there are other important pending issues like five day Banking. दोस्तों मैं एक चीज बताना चाहती हूँ, एलआईसी का जितने भी एम्प्लॉयज था गवर्नमेंट ने एलआईसी एलआईसी एम्प्लॉयज को 5 Days Banking कर दिया है, क्योंकि उसका जो ऑफिस वर्किंग डे है वो है मंडे से लेके अप टू फ्राइडे। तो बैंक एम्प्लॉयज को भी मंडे से लेके फ्राइडे तक Banking होना चाहिए, इसलिए इस मुद्दे को उठाया गया है 5 डेज ऑफ Banking. उसके साथ साथ जो स्टाफ फैसिलिटीज है उसको भी इंक्रीज करने का बात बोले जा रहे हैं। उसके साथ साथ जो फैमिली पेंशन तो थर्टी परसेंट है और उसके साथ साथ जो फुल पेंशन जो रिटायर्ड होने के बाद दोस्तों ट्वेंटी इयर्स के बाद जब उसका उम्र एट्टी ईयर हो जाएगा तो उसमें फुल पेंशन का बात भी किया गया है दोस्तों। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट सा बात है family pension would be enhanced at the rate thirty percent without ceiling. तो अभी फैमिली पेंशन का अप्रूव होगा, अभी तक कोई भी ठोस सबूत नहीं है, लेकिन आ, सारे यूनियन मेंबर और ए आई बी ए बोल रहे बहुत जल्दी क्रेडिट होगा फैमिली पेंशन और अप्रूव भी हो जाएगा। उसके साथ साथ जो 14 percent basic pension plus DA है मींस एनपीएस कंट्रीब्यूशन, इसको लेके भी डिस्कस किए गए थे आज के न्यूज़ में। दोस्तों जो नेक्स्ट जो मेरा जो न्यूज़ है, जो बैंक डिपॉजिटर है, अगर बैंक कोई भी बैंक मतलब गवर्नमेंट बैंक जो गवर्नमेंट स्पॉन्सर बैंक है, कुछ भी कारण के हिसाब से अगर बंद हो जाता है, अगर बैंक में देवलिया हो जाता है, इसके हिसाब से डिपॉजिटर को पाँच लाख रुपया 90 डेज के अंदर अंदर मिल जाएगा। दोस्तों आज कैबिनेट में जो फिनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी है उन्होंने डिस्कस किया गया है दोस्तों, जो फाइव लैक्स जो सारे जितने भी डिपॉजिटर है उन लोगों को मिल जाएगा विद इन 90 डेज। एक गारंटी दिया है दोस्तों जो फिनेंस मिनिस्टर है सीतारमन जी ने। नेक्स्ट जो टॉपिक है दोस्तों वो गुड न्यूज़ है PMC बैंक में और LVB और Yes Bank, जो Lakshmi Vikas bank, PMC bank, Punjab and Maharashtra cooperative society bank, Yes bank का कस्टमर को, क्योंकि कैबिनेट ने क्लियर कर दिया है जितने जल्दी से जल्दी उन लोगों को पैसा उन लोगों के पास मिल जाएगा। उसके साथ साथ Union Bank of India ने क्वार्टर वन का रिजल्ट का जो प्रॉफिट जंप हुआ है दोस्तों वो two hundred and fifteen fifty five percent jump हुआ है दोस्तों, to rupees one thousand one hundred eighty one crore. दोस्तों आज के दिन में और एक बैड न्यूज़ है क्योंकि आरबीआई ने इम्पोज इम्पोज किया है rupees five crore penalty on Axis bank और एलआईसी का डिस इन्वेस्टमेंट पॉलिसी, क्योंकि आप तो जानते ही हो एलआईसी का आईपीओ निकालने वाले हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। जो लोग शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं वो लोग एलआईसी का आईपीओ खरीद सकते हैं। दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में बोलिए एलआईसी का आईपीओ गवर्नमेंट निकाल रहे हैं, ये हंड्रेड परसेंट करेक्ट है नहीं करेक्ट नहीं है, तो कमेंट सेक्शन में प्लीज बताइए।
और दोस्तों आज का वीडियो यही ख़त्म करते हैं, लेकिन वीडियो ख़त्म करने से पहले मैं मैं बताना चाहती हूँ, प्लीज़ वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और प्लीज़ आप लोग मास्क पहन के बाहर जाइए, विदाउट मास्क आप लोग बाहर मत जाइए। Thank you so much. आज का वीडियो ही ख़त्म करते हैं। Thank you.